हेलो इस पर आपका योगे सेकेटिम स्वागते आज की स्वीड़ हम देखने वाले हैं Government College of Engineering जवत मल के बारे में तो आपको इस स्वीड़ में इस College से related complete information मिल जाएगी सब सब पहले हम देखेंगे information about college तो इसमें आपको college का rank, college चाग्रेड, college का establishment college से nearest airport, bus stand, railway station यह सब आपको पता चल जाएगा सेकेंड नमबर पर हम देखने वाले कॉलेज में कितने department से total और हर एक department से total कितनी सीटे हैं थर्ड नमबर पर हम देखने वाले MSC City 2021 का cut-off हम हर एक branch का हर एक category के साफ से cut-off देख लेंगे से उसी तरह हम हर एक category के साफ से फीज स्ट्रक्चर भी देख लेंगे पांच में नमबर पर हम देखने वाले college के hostel के बार में जिसमें आपको hostel का फीज और मेस का फीज भी देख लेंगा index capacity क्या है को भी देख लेंगे छटे नमबर पर हमारा सबसे में बड़ आता है और चार साल कंप्रीट होगे हैं फर्स बेस पास आउट हो चुकि है इस पार 2022 में अब इंसे रुट नेम की बात करें तो college का हमारा पूरा नाम government college of engineering यवत मल है अब हम कॉलेज के location की बात करें तो college हमारा post box number 24 दमन गाउं रोड यवत मल 4,045,001 में आ जाता है अब आगे बढ़ते हैं अब हम college के status के बारें बात करें तो college हमारा स्ट्रा गवर्मेंट से एक ग्रेड भी मिला हुए अगर आपको इस कॉलेज से रिलेड़ेट और इंफर्मेशन चाहिए तो आप इस कॉलेज की ऑफिशल वेबसाइट पर जा सकते हो जो कि हमेंचन की गई है www.gcoey.ht.in तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक मिल जाएगी आप वहां से चेक आउट कर लेना अब हम कॉलिज से एरपोर्ट के बात करें तो नाकूर एरपोरट जो कि 15-2 कि दुरी पर नियरस स्रेलवेशन के बात करें तो धमन गाव रेलवे पर लेश्टेशन के आपकरते हैं मिल प्रोइट करता है तो आप बहा हैँ और देख पर ब्रांच में तो आपको ब्रांच की इंट्रीटे मिल जाते हैं यहां पर ब्रांच में तीन सीटे हो जाते हैं अब हम कॉलेज में एड्मिशन प्रोसेस के बारे में बात कर लेते हैं तो इस कॉलेज में हमें स्रिफ MSC City एक्जाम के थ्रूए अड्मिशन मिल सकता है तो हम यहां पर MSC City 221 का कट अफ देख लेते हैं हम हर एक ब्रांच का हर एक क्याटिग्री के साब से कट अफ देख जो कि बहुत कम है इडिए अप देख सकते हैं 35.43 परसेंट आल गया था टी अडिए डुल्योस का 68.32 परसेंट आल गया था एक्टीफाइट पॉइंट परसेंट आल गया था और जो इएंटीजी डिपार्टमेंट है जैसे कि मैंने आपको पहले बता हैं एंटीजी हम उसे बलते हैं इलेक्टोनिशन टेलीकम्निकेशन डिपार्टमेंट को इसमें ओपन का जो कट अफ है 70.89 परसेंट आल गया था ओवीसी का 69.66 परसेंट आल गया था स्ते का 63 परसेंट आल गया था स्ती का 55 परसेंट आल गया था परसेंटाल गया और तीजोस्का आप देख सकते हैं यहां पर 74.52 परसेंटाल गया अब मेकनिकल डिपार्टमेंट की बात करें तो ओपन ना गटाउफ 62.83 परसेंटाल गया है अब देख सकते हैं कितना का में 0% परसेंटाल में यहां पर आप एडमिशन ले सकते हैं मेकनिकल डिपार्टमेंट में अब EWS की बात करें जो ओपन ना गटाउफ 42.44 परसेंटाल गया था ती अडिले का 63.59 परसेंटाल गया था आप देख सकते हैं यहां पर आराम चाइडमिशन हो पाएगा जैसे आप देख सकते हैं यहां पर सिविल का इलेक्ट्रिकल मेकनिकल अगर आपको इन ब्रांचिस म तो वह 65-75 के बीच में हैं अगर आपको सियस ब्रांच चाहिए तो आप सियस का कट अफ देख सकते हैं तो इसका 87 परसेंटाल गया है अब हम कॉलेज के की बात करें तो हमें आप कॉलेज की फर्स्टीर बीटेक की फिस दी गई है जो कॉलेज का ट्यूसन फिसे 15,000 दिया ग करें गया है इनका जो कॉलेज का ट्विस और ड्रेफिस होता है वो दोनों हंड़ेट प्रसेंट आउफ हो जाता है और आपका जो ट्विशन होता है वो आफ हो जाता है और जो आपका EBC, SCBC और EWS की फीज होती है इसमें आपका जो ट्विशन होता है उसमें आपका 50% बाकि ड्विशन होती है इसलिए आपका टोटल फीज होती है यहां पर 17,201 रुपीज हो जाती है अब कॉलेज के बारे में बात करें तो कॉलेज को स्टार्ट होके चार साल कंपलीट हो चुके तो लास्ट यहर इस कॉलेज में गर्ल्स होस्टल आया है बॉइस के लिए स्टार्ट के लिए 500 रुपीज है और मेडिकल फीज की बात करें तो दोनों के लिए 50 रुपीज है ने सब्सक्राइब करें तो यहां पर 11,50 रुपीज हो जाती है और आप SCST के डिगरी से बिलॉंग करते हो तो आपके यह जो फीस है यहाँ पर 11,050 रुपीस हो जाती है और जो होस्टल में एड्मिशन प्रोसेस है वो आपके मेरिट के बेस पर होता है और आपको कॉलेज का होस्टल नहीं लगता है तो आप कॉलेज के आसपाथ भी रह सकते हो वहाँ पर भी बहुत सारे होस्टल अब लेवल है बसी से थोड़ा प्राइस उनका ज्यादा होगा और सबसे में पाट आथ है कॉलेज का प्लेश्मेंट रिबोर्ट इस कॉलेज को चार साल कंप्लीट हो गए 2022 में सबसे पहली बैच पास आउट होई थी तो उनका यहाँ पे प्लेश्मेंट दिया गया है एंटिसी मतलब इलेक्ट्रोनिशन टेलिगम निकेशन डिपाट्मेंट में 23 बच्चों का प्लेश्मेंट हुआ था और ओवरॉल प्लेश्मेंट आप देखके नाइटी बच्चे सेलेक्ट हुए थे तभी जास स्टार्ट हुआ है इसलिए यहाँ पे आपको 50-40 परसेंट मिल जाता है दिर दिर आगे बढ़ेगा 60-70 फिर 1890 जाएगा और आपको अभी भी कुछ वीडाउट रहेगा इस कॉलेज से रिलेड़े तो प्लीस कमेंट करके बता देना और नेक्स कॉन से कॉलेज करी और आपको अच्छा लगाओ तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सस्क्राइब करना और जेतना होता कि अपने दोस्त लोगे जास टेयर करना थैंक्स पर वचिंग